नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका कमा और कमानेदों के नए एपिसोड में दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं How to start a sleeper making business in India और हवाई चपल बनाने का business कैसे शुरू करें इसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे जैसे कि कौनसी कौनसी मशीनरी की जरुवत होगी कौनसा raw material खरीदना होगा मशीन और raw material का cost कितना होगा और आप इनको कहां से खरीद सकते हो बिजनस शुरू करने के लिए कितने पैसे की जरुवत होगी कौनसे कौनसे license लेने पड़ेंगे इन सभी सवालों का जवाब हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे और आखिर में हम आपको उन सभी suppliers के contact detail भी देंगे जिन से डारेक बात करके आप machinery और raw material खरीच सकते हो तो जानने के लिए वीडियो को अंतक देखते रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले क्योंकि इस चैनल पर हम लेके आते हैं business ideas, share market tips और कमाने से related बहुत सारी जानकारी तो अभी का आभी नीचे दिये गए subscribe बिटन पर click करें उसके बाजू में एक bell icon उसे भी दबा दे all notification जरूर सेट कर ले हमारे वीडियोस के बारे में सबसे पहले जानने के लिए दोस्तो sleeper एक ऐसी चीज है जिसको हर कोई use करता है चाहे वो गाओं का हो या शहर का छोटा हो या बड़ा अमीर हो या गरीब तो दोस्तो आप खुछ समझ सकते हैं कि इस business में कितना scope है पिछले कई सालों से लोग इस business को करके पैसा कमा रहे हैं और आने वाले दिनों में भी कमाने वाले हैं दोस्तो आपको जैसे कि अमेरिका, इंग्लेंड, जर्मनी, फ्रांस और भी बहुत से देशों में माल सप्लाई किया जाता है तो दोस्तो आप भी अपने ब्रैंड की sleepers बना का बेश सकते हो एक्सपोर्ट कर सकते हो और अच्छा कासा पैसा कमा सकते हो तो चलिए जान लेते हैं इस business को शुरू करने के लिए कौन से कौन से license लेने पड़ेंगे और कहां कहां registration करवाना पड़ेगा इंडिया में sleeper making business शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी company को ROC के साथ register करना पड़ेगा ROC का full form होता registrar of companies दोस्तो अगर आप छोटे level पर company शुरू करना चाहते हो तो हम आपको suggest करेंगे कि आप OPC या LLP format में registration करवाएं OPC का मतलब one person company और LLP का मतलब limited liability partnership इन दोनों के बारे में अगर आपको जाधा जान करी चाहिए तो हमने description में एक link दिया है आप उसे check कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तो आपको trade license लेना होगा जिसके लिए आप apply कर सकते हैं local municipal authority के पास आपको DIC के पास SSI unit registration भी करवाना होगा और दोस्तो ऐसे manufacturing plant के लिए आपको pollution विबाग से भी permission लेनी पड़ती है तो दोस्तो ये वो legal procedures हैं जो आपको करने पड़ेंगे sleeper making business शुरू करने के लिए तो चलिए अब बात कर लेते हैं actual business के बारे में कि आपको कितनी machinery खरीदनी पड़ेगी और कौनसा कौनसा raw material खरीदना पड़ेगा सबसे पहले बात कर लेते हैं raw material की जो आपको regular basis पे खरीदना पड़ेगा sleepers बनाने के लिए सबसे पहली चीज है rubber sheets दोस्तो sleeper का soul बनाने के लिए इन rubber sheets की जरुवत पड़ती है rubber sheets के उपर dye रखी जाती है और उपर से punch किया जाता है जिससे ये चपल के shape में कड़ जाती है दूसरी चीज है sleeper straps दोस्तो चपल बनाने के लिए इन फित्तों की भी बहुत जरुवत पड़ती है और ये बने-बनाए दरजन के इसाब से मिलते है एक machine आती है उसकी मदद से आप इनको आसानी से sleeper में लगा सकते हो तीसरी चीज है packaging material दोस्तो packaging material की जरुवत आपको एकदम last में पड़ेगी जब आपकी sleeper बनकर एकदम तयार हो जाएगी दोस्तो packaging material पर आप अपने इसाब से खर्चा कर सकते हो आपका packing जितना अच्छा होगा उतना आपका product market में बिकेगा तो दोस्तो इन raw materials को आपको regular basis पर खरीदना पड़ेगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं sleeper making business शुरू करने के लिए कितनी machines खरीदनी पड़ेगी और कौनसी कौनसी machine क्या काम करेगी सबसे पहली machine है soul cutting machine दोस्तो इस machine का इस्तमाल करके आप rubber की sheets को चपल की shape में काट सकते हो इस business की शुरूआत करने के लिए सबसे main machine है ये machine आप अपने budget के हिसाब से और आपके पास कितना space available है उसके हिसाब से खरीच सकते हो दूसरी machine है soul drilling machine दोस्तो इस machine का इस्तमाल sleeper में hole करने के लिए किया जाता है rubber sheet से काटने के बाद जो चपल का shape बनता है उनमें 3 hole किये जाते हैं ताकि उन holes में फित्ता लगाया जा सके तीसरी machine है strap insertion machine दोस्तो इस machine की मदद से आप sleeper के hole में आसानी से strap डाल सकते हो जिसको फित्ता भी कहते हैं दोस्तो इस machine की एक खास बात है ये बिना electricity के चलती है इस machine का इस्तमाल करके manually फित्ते डालने पड़ते हैं तो दोस्तो ये 3 machines तो सबसे जरूरी है sleeper making business शुरू करने के लिए इसके अलावा दो optional machine भी है वो आप चाहे तो खरीच सकते हैं पहली machine है sleeper grinding machine दोस्तो इस machine का इस्तमाल करके आप sleeper को proper finishing दे सकते हो जब हम soul cutting machine की मदद से rubber sheet को काटते हैं तो कटी हुई चपल के बाहरी इससे proper shape में नहीं होते तो उनको shape में लाने का काम ये machine करती है दूसरी machine है screen printing machine वो ज़्यादा attractive दिखती है और उसके sales automatically बढ़ जाते हैं तो दोस्तो ये वो 5 machine है जिनको खरीद के आप sleeper making business शुरू कर सकते हो इसके अलावा आपको एक और चीज़ की जरुद पड़ेगी sleeper making die दोस्तो आप जिस भी size की sleeper बनाकर बेचना चाते हो उस size की आपको डाई खरीदनी होगी for example अगर आप 5 number से 10 number size की sleeper बेचना चाते हो तो आपको 6 डाई खरीदनी पड़ेगी दोस्तो हमें लगता है हमने वो सारी जांकरी cover कर लिये जिनकी जरुद आपको sleeper बनाने के लिए होगी तो चलिए sleeper बनाने का process जान लेते हैं कि इसे बनाया कैसे जाता है सबसे पहले soul cutting machine और die की मदद से rubber sheet को चपल के shape में काटा जाता है और चपल में 3 चोटे चोटे hole हो जाते हैं इसके बाद दोस्तों कटी हुई चपल को proper shape देने के लिए sleeper grinding machine का use किया जाता है जिससे चपल के बाहरी हिस्से proper shape में आ जाते हैं उसके बाद screen printing machine की मदद से कटी हुई चपल पर color किया जाता है या फिर जैसा चाहे वैसा design बनाया जाता है और रात बर सूपने के लिए छोड़ दिया जाता है चपल सूप जाने के बाद soul drilling machine से छोटे छोटे होल्स को बड़ा किया जाता है ताकि उनमें straps लगाया जा सके उसके बाद straps insertion machine की मदद से manually fito को चपल में लगाया जाता है और चपल पूरी तरह से बनकर तयार हो जाती है finally carton में डालकर बेचने के लिए भेज दिया जाता है तो दोस्तों आप खुद समझ गए होंगे sleeper बनाना कितना आसान है तो चलिए आप जान लेते हैं ये सारी machines कितने की आएगी और raw material का cost कितना पड़ेगा दोस्तों soul cutting machine का प्राइज लगबग 20,000 रुपे से शुरू होता है और 10 से 12 लाख रुपे तक जाता है आप अपने budget के हिसाब से खरीच सकते हैं machine जितनी महेंगी होगी उसमें उतनी ज़्यादा functions होंगे और दोस्तों soul drilling machine आपको 10 से 12,000 रुपे में आसानी से मिल जाएगी इसके बाद strap insertion machine का cost आपको लगबग 8 से 10,000 रुपे पड़ेगा sleeper grinding machine भी आपको 8 से 10,000 रुपे में मिल जाएगी और दोस्तों manual screen printing machine की market में price है लगबग 15 से 20,000 रुपे तो दोस्तों हम मान के चलते हैं कि soul cutting machine आपने 40 से 45,000 की खरीदी तो सारी machines आपको 1,000,000 रुपे के अंदर मिल जाएगी दोस्तों हो सकता है अलग-अलग supplier का अलग-अलग price हो फिर भी आपको सारी machinery एक लाग रुपे तक मिल जाएगी इसके अलावा दोस्तों sleeper बनाने के लिए आप जो die खरीदेंगे उसका price होगा लगबग 700 से 1000 रुपे तक तो सभी size की die आपको 10,000 रुपे में आसानी से मिल जाएगी तो दोस्तों आपको 1-7 लाग रुपे का one time investment करना पड़ेगा अब बात कर लेते हैं raw material के बारे में दोस्तों सबसे पहले आपको खरीदनी होगी rubber sheets इनकी price 200 रुपे से लेके 1000 रुपे पर sheet होती है जितनी महेंगी sheet होगी उतनी rubber की quality अच्छी होगी तो आप market में जो quality की sleeper बना कर बेचना चाते हैं उसके हिसाब से rubber की sheet खरीज सकते हो दोस्तों एक sheet में आप आराम से 15 जोड़ी sleeper बना सकते हो मतलब 15 से 20 रुपे में एक जोड़ी sleeper का soul तयार हो जाएगा उसके बाद आपको जरुत होगी sleeper straps की इनकी price market में 60 रुपे से लेके 200 रुपे दरजन होती है मतलब 60 रुपे में आपको 12 जोड़िया मिलेगी एक जोड़ी की price आपको पड़ेगी 5 रुपे तो दोस्तों आप देख सकते हैं 15 से 20 रुपे में soul तयार हो गया 5 से 10 रुपे में आपको फित्ता मिल जाएगा तो चपल की price होगी 30 रुपे के आसपास अगर आप slipper पे कोई भी design बनाना चाते हो तो printing cost आएगा maximum 2 से 3 रुपे और slipper तयार होने के बाद आपको box में packing करके बेजना होगा उसका cost भी 2 से 3 रुपे आएगा तो दोस्तों आप यूँ समझ लीजिए कि एक जोड़ी चपल बनाने में आपका खर्चा आएगा 35 से 40 रुपे और आप इस चपल को market में retailers को आसानी से 50 से 55 रुपे में बेज सकते हो अगर आप ऐसा करते हो तो आपको हर जोड़ी पे कम से कम 10 रुपे का फायदा तो होई जाएगा दिन भर में आपकी कमपनी जितनी भी चपल बनाएगी आपको उतना ही फायदा होगा फॉर एक्जामपल अगर एक मिनिट में एक जोड़ी चपल बनती है तो एक गंटे में कम से कम 50 जोड़ी चपल तो आसानी से बन जाएगी अगर आपकी मशीन दिन में 12 गंटे चलती है तो 12 इंटू 50 होता है 600 तो आपकी कमपनी एक दिन में आसानी से 600 जोड़ी चपल बना सकती है जैसे कि हमने फाइंड आउट किया था एक जोड़ी पे 10 रुपे का फायदा होता है तो 600 इंटू 10 होता है 6,000 तो दोस्तो आप खुद देख सकते हैं कितने मुनाफे वाला बिजनस है और आप आसानी से 5-6,000 रुपे दिन का कमा सकते हो एक दिन का 6,000 रुपे मतलब महीने का 1,80,000 रुपे दोस्तो स्लीपर मेकिंग बिजनस में बहुत प्रॉफिट है अगर आपका धंदा चल पड़ेगा तो आपने जितना इंवेस्ट किया होगा वो 2-3 महीने में ही कवर हो जाएगा तो दोस्तो चलिए जान लेते हैं इन स्लीपर को आप कैसे बेश सकते हो क्योंकि जब बिखेगा तभी प्रॉफिट दिखेगा दोस्तो हम आपको तीन तरीके बताने वाले हैं सबसे पहला तरीका है आपको अपना माल बेचने के लिए एक या दो लोगों को हायर करना होगा ताकि वो मार्केट में जाके होल सेलर्स और रीटेलर्स को आपके प्रोडक के बारे में बता सके और ओर ला सके दोस्तो ये पूराना मैथड है पर काम करता है आप देखेंगे इस मैथड से आपको एक महीने के अंदर ही ओर्डर्स आना चालू हो जाएंगे दूसरा तरीका है आप अपनी कंपनी को इंडिया मार्ट के साथ रेजिसर कर सकते हैं वहाँ से आपको बल्क में ओर्डर्स मिलना शुरू हो जाएंगे इसके साथ आप Amazon और Flipkart के साथ रेजिसर करके भी अपना माल बेश सकते हैं Amazon और Flipkart से सेलर्स को बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है आपको वहाँ से भी थोड़े थोड़े ओर्डर्स आने चालू हो जाएंगे तीसरा तरीका है आप अपनी वेबसाइट बनवा लीजिए और अपने सारे प्रोड़क्स को वेबसाइट पर लिस्ट कीजिए उसके बाद अपने प्रोड़क्स और वेबसाइट की डिजिटली मार्केटिंग करवाईए मतलब Facebook और Google पर Advertisement करवाईए इससे आपका ब्रैंड सबकी नजरों में आ जाएगा और आपको ओर्डर्स भी आना शुरू हो जाएंगे तो दोस्तो ये वो तीन तरीके हैं जिनकी मदद से आपको ओर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे दोस्तो स्लीपर मेकिंग बिजनस की शुरूआत करने के लिए आपको कम से कम 300 से 400 स्क्वेर फूट का एरिया चाहिए होगा ताकि आप 5 मशीन रख सको रो मटेरियल रख सको और काम कर सको दोस्तो हमें लगता है हमने सभी सवालों का जवाब दे दिया है अब हम आपको सप्लायर्स के कॉंटेक डीटेल दे देते हैं ताकि आप उनसे डारेक कॉंटेक करके बात कर सको और स्लिपर मेकिंग बिजनस की शुरुआत कर सको दोस्तो सप्लायर्स के डीटेल आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो आप इन्हें नोट कर लीजे और इनसे कॉंटेक कर सकते हैं हमें उमीद है दोस्तो आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछिए हम उसका जवाब जरूर देंगे और इस वीडियो को उन सभी लोगों के साथ शेर कीजिए जो खुद का बिजनस शुरू करना चाते हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इस चैनल पर हम लेके आते हैं बिजनस आइडियाज, शेर मार्केट टिप्स और कमाने से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी तो दोस्तो अभी का भी सब्सक्राइब कर ले उसके बाजू में एक बेल आइकन उसे भी दबा दे और नोटिफिकेशन जरूर सेट कर ले ताकि आपको हमारे वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चल जाए तो मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में कुछ नए कमाने के तरीकों के साथ